बिहारी नियूज में आपका स्वागत है। इसके साथ ही गया में 201 और वहीं भागलपूर में 145 मामले सामने आए है। इसके साथ ही अब बिहार में 101 मरीजों की संख्या 7304 पर पहुच गई है। ग्याथो जाड़ी किये गए आकड़े 2 करोड 42,85,89 सेंपल की जाज के बाद जाड़ी किये गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 89,704 सेंपल की जाज की गई है। वैसे तो करोणा की वज़े से बहुतों की जान गई है। वहीं जान गवानों वाली की संख्या देश में लाखों पर पहुच चुकी है। और बिहार की बात करे तो मामली 1595 में पर पहुच गया है। वहीं अब अगर हम जिलेवार करोणा प्रभावितों की संख्या की बात करे तो अरर्या में 42, अर्वल 14, अरंगावाद 16, बाका बाड़, बेगुसराय 56, भागलपुर में 145 मामले हैं। वहीं भोजपुर में 18, बकसर 9, दर्भंगा 15, गया 201, गोपाल गन 14, इस चमपारन 15, जमुई 15, जहानावाग 69, कैमूर 30, कटिहार 4, खगडिय 10, किशनकज 19, लखिसराय 10, मधेपुरा 19, मधुबनी 10, मुंगेर 61, मुजफरपुर में वहीं 93 मामले सामने आये हैं। तो नालंदा में 33, नवादा 5, और पटना में 743 मामले की पुष्टी हुई है, पुर्णिया में 31, रोहतास 20, सहरसा 26, समस्तिपूर 31, साड़न अर्ति, शेकपुडा 4, शिवहर 5, सीतामधी 14, सिवान 15, सुपॉल 13, वैशाली 14, और वहीं पेश्ट चमपारन में 25 मामलों की पुष्टी हुई है, इसके साथ ही बाकी ऐसे 10 संक्रमित हैं, जो की दूसरी राज्यके हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग-अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है, कोरोना की मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, सतर्क रहने की सख जरूरत है, ध्यान जिलों में बाने वाद